प्रियागराज कुम्भ मेले में आये दो नागा साधूं के पास कुछ श्रधालू पूजा पार्ट कराने के लिए शनिवार को गय थे नागा साधूं और श्रधालू के बीच किसी बात को लेकर कहा सुनी हो गई विवार इतना बढ़ा कि एक साधूं ने अपने हाथ में लेकर चलने वाले चिम्टे से उसके सिर पर जोरदात प्रहार कर दिया जिससे श्रधालू का सिर फट गया और सिर से खून बहने लगा मेले में आये अन्य श्रधालू ने इसकी सूचना पुलिस को दी सूचना पाकरम मौके पर पहुंची पुलिस ने घाय श्रधालू को तुरंस अस्पताल इलाज के लिए बिजवाया इसके बाद पुलिस ने बादात करने वाले दोनों साधूं को हिरासत में ले लिया है